Hello children, welcome to ASA Education. आज हम कर रहे हैं chapter the making of regional cultures, history book grade 7 से। किसी भी इंसान को अगर पहचानना है कि वो किस एरिया को बिलोंग करता है तो उसका सबसे अच्छा तरीका है कि वो जिस भाषा का प्रयोग करता है उससे आप उसकी पहचान कर सकते हैं। अगर वो तमिल या उड़िया भाषा में बोल रहा है तो उससे आपको पता चल जाता है कि वो तमिलनाडु या उड़ीसा को बिलोंग करता है। इसी तरह से हर इलाके के अपने खाने होते हैं, पहनावे होते हैं, डांसेस होते हैं, म्यूजिक्स होते हैं, पेंटिंग्स होती हैं, पोएट्रीज होती हैं। लेकिन हम ये मान लेते हैं ये तो बहुत पहले समय से चला आ रहा है, इसीलिए ये इस इलाके का एक आइडेंटिटी है। पर ऐसा नहीं था। जब पहले जमाने में लड़ाइयां होती होंगी तो राजा लोग क्या करते थे, अपने राज्य का एक्सटेंशन करते थे, विस्तार करते थे, तो कुछ क्षेत्र जो है वो उनके राज्य के अंडर आ जाते थे। तो अब वो जो क्षेत्र होते थे जब वो एक दूसरे राज्य के अंदर मिक्स हो जाएंगे तो कुछ ऐसी चीजें होंगी जो वो उनकी अपनाएंगे, उनके विचार अच्छे लगेंगे। तो यही होता था कि जो रीजनल कल्चर है, हम अगर उसको डिफाइन करें तो हम एक तरह से कह सकते हैं कि जो भी लोकल ट्रेडिशंस होंगे वो और भी जो पार्ट्स थे सब कॉन्टिनेंट के, उनकी इंटरमिक्सिंग जो है वो होने से रीजनल कल्चर्स बने हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसी ट्रेडिशंस होते हैं जो एक पर्टिकुलर इलाके में बोले जाते हैं या करे जाते हैं। कुछ ऐसे ट्रेडिशंस होते हैं जो एक इलाके में तो करे जाते हैं लेकिन उनमें ऐसे फीचर्स होते हैं जो दूसरे इलाके से मिलते जुलते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो पुरानी प्रैक्टिसेस को फॉलो तो करते हैं लेकिन अपने नए तरीके से, तो वो एक अपने आप में नया कल्चर बन जाता है। तो इस तरीके से जो है एक रीजनल कल्चर का फॉर्मेशन होता है। अब हम बात करते हैं चेराज की और मलयालम का डेवलपमेंट कैसे हुआ उसकी। एग्जाम्पल के तौर पे हम पहले ये देखते हैं कि जो भाषा होती है और जो इलाका होता है, एरिया होता है, उसमें क्या कनेक्शन होता है। चेरा किंगडम जो था महोदयापुरम का, वो एस्टैब्लिश हुआ था 9th century में साउथ वेस्टर्न पार्ट में हमारे सब कॉन्टिनेंट के, जिसको हम कहते हैं केरला। कहते हैं यहाँ पर मलयालम सबसे पहले बोली गई थी। यहाँ के जो राजा थे उन्होंने अपने जो इंस्क्रिप्शंस थे उसमें मलयालम लैंग्वेज और स्क्रिप्ट को इंट्रोड्यूस किया था। ये पहली एक ऐसी भाषा थी, रीजनल भाषा, क्षेत्रीय भाषा, जो ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में पाई गई है, यानी उसका इस्तेमाल ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में किया गया हमारे सब कॉन्टिनेंट के अंदर। उसी समय चेराज जो हैं वो सांस्कृतिक ट्रेडिशंस जो थे उन पर भी जोर देने लग गए। तो जो टेम्पल थिएटर है केरला का, जो अब तक हमारे इस पीरियड में भी हम ट्रेस कर सकते हैं, उसमें जो कहानियां हैं वो संस्कृत एपिक से ली गई हैं। पहला लिटरेरी वर्क जो था मलयालम में, जो लगभग 12th century में हुआ होगा, वो पूरी तरह से उसका क्रेडिट हम संस्कृत को देते हैं। जो 4th century का टेक्स्ट था लीला लतिकम, इसमें जो है ग्रामर है, पोएटिक्स है, इसको जो है कंपोज किया गया था मनी प्रॉब्लम में। मतलब जो डायमंड्स होते हैं या जो कोरल्स हैं उसको हमने कहा गया है मनी प्रॉब्लम। इसका मतलब हो गया दो भाषा का इस्तेमाल किया गया, एक संस्कृत का और एक रीजनल भाषा का। अब बात करते हैं जो जगन्नाथ कल्ट है उसकी। बहुत से और ऐसे इलाके हैं जहां पर ये जो रीजनल कल्चर्स थे ये उनके अपने रीजनल रिलीजियस ट्रेडिशंस जो थे उनके अकॉर्डिंग डेवलप हुए। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल जो है वो है जगन्नाथ कल्ट, यानी कि भगवान की दुनिया, जो विष्णु भगवान है उनका नाम है जगन्नाथ और ये है पुरी उड़ीसा में। आज भी जो लोकल ट्राइबल लोग हैं वहां के, वो एक भगवान की लकड़ी की इमेज बनाते हैं और जिसमें ये माना जाता है कि ये जो भगवान है ये इनके पहले लोकल गॉड थे और जो बाद में विष्णु के तौर पे पहचाने गए। इसी तरह से 12th century में एक और बहुत से इंपॉर्टेंट रूलर रहे थे गंगा डायनेस्टी के अनंत वर्मन, जिन्होंने ये डिसाइड किया कि वो एक मंदिर बनवाएंगे पुरुषोत्तम जगन्नाथ के लिए पुरी में। इसी तरीके से 1230 में जो राजा थे अनंग भीम थर्ड, उन्होंने अपना पूरा राज्य जो है भगवान को समर्पित कर दिया और अपने आप को एक तरह से भगवान का भेजा हुआ अपॉइंटी मान लिया कि मेरे को भगवान ने भेजा है और मैं तुम लोगों की सेवा करने के लिए हूँ। जैसे जैसे मंदिर की जो इंपॉर्टेंस थी वो एक धार्मिक स्तर पर बढ़ने लग गई, लोग वहां पर पूजा करने के लिए, श्रद्धा करने के लिए आने लग गए, तो उनकी जो एक अथॉरिटी, जो पावर थी वो सोशल और पॉलिटिकल मैटर्स में भी बढ़ने लग गई। जिन्होंने भी उड़ीसा पर जीत हासिल करी, जैसे मुगल्स हो गए, मराठास हो गए या जो ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे, उन्होंने ज्यादातर कोशिश करी कि ये जो मंदिर है इस पे अपना अधिकार या कंट्रोल कर लिया जाए, क्योंकि उससे उनको ये लग रहा था कि उस जो लोकल लोग हैं वो उनके रूल को जो है या उनके शासन को एक्सेप्ट कर लेंगे। अब बात आती है राजपूत की और उनकी जो वीरता थी, उनकी जो ट्रेडिशन चला रहा था उसके बारे में हम बात करते हैं। 19th century में एक एरिया था, एक क्षेत्र था जिसमें आज का मैक्सिमम राजस्थान का पोर्शन आता है, उसको जो है राजपूताना कहा गया ब्रिटिश के द्वारा। अब जैसा कि एरिया है और नाम बताता है कि यहाँ पर ज्यादातर जो है राजपूत लोग ही रहते होंगे, पर ऐसी बात जो है पूरी तौर पे सत्य नहीं है। बहुत सारे और भी ग्रुप्स थे जो अपने आप को राजपूत कहलाना पसंद करते थे, नॉर्दर्न एरिया के जो इलाके थे वहां पर या सेंट्रल इंडिया में। बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो राजपूत नहीं थे लेकिन फिर भी राजस्थान में रहते थे। पर ज्यादातर जो राजपूत हैं उनको ये माना जाता है कि उन्होंने ही जो है राजस्थान का एक जो बहुत ही डिफरेंट कल्चर है उसके लिए पूरा योगदान जो है वो राजपूत को ही जाता है। ज्यादातर जो राजस्थान के या जो ट्रेडिशंस है, कल्चरल ट्रेडिशन, संस्कृति है जो वहाँ की, वो वहाँ के जो रूलर्स याद राज करते होंगे उनकी ही विचारधारा पर बेस्ड है। 8th century के दौरान ज्यादातर जो अभी तक का हमारा राजस्थान है इस पे अलग अलग जो राजपूत फैमिलीज थी उन्होंने राज किया था। इन्हीं में से पृथ्वीराज ऐसे ही एक रूलर थे। ये जो राजा थे ये इस बात पर विश्वास करते थे, इनकी जो विचारधारा थी वो ये थी कि वो इंसान वीर है जो बहादुरी से लड़े और युद्ध के मैदान में मरना पसंद करे बजाय हार को अपनाने के। ये जो कहानियां थी राजपूत के जो वीर थे, राजपूत लोग जो थे उनके जो वीर लोग रहे होंगे उनकी कहानियां जो हैं पोएम्स के द्वारा, सॉन्ग्स के द्वारा जो है रिकॉर्ड करके उनको जो है गाया जाता था। खास तौर से जो संगीतज्ञ होते हैं, जो लोग गाते बजाते हैं, वो लोग जो है इनको गा गा कर सुनाते थे। उन्होंने जो बड़े बड़े वीर पुरुष रहे उनकी जो यादें थी जो दूसरों को भी प्रभावित कर सकती हैं, एक एग्जाम्पल के तौर पर उनको एक तरह से संरक्षित किया था पोएम्स और सॉन्ग्स की फॉर्म में। ऑर्डिनरी लोग जो थे वो भी जो है इन स्टोरीज की तरफ अट्रैक्ट होते थे, क्योंकि उसमें क्या होता था, उसमें बहुत अलग अलग तरीके की सिचुएशंस होती थी, ड्रामेटिक सिचुएशंस होती थी, इमोशंस भावनाएं जुड़ी होती थी, ईमानदारी होती थी, दोस्ती होती थी, प्यार होता था, वीरता होती थी, गुस्सा होते थे, ये सब जो है उनको झलकता हुआ दिखता था। इसलिए वो लोग जो है इसको बड़ा इंटरेस्ट लेकर सुनते थे। पर क्या जो विमेन थी उनको भी इन कहानियों में जगह मिली? कई बार ऐसा माना जाता है कि एक आदमी जो है वो दूसरे आदमी से अगर लड़ाई लड़ रहा है तो या तो वो जीतना चाहता है या बचाना चाहता है विमेन को, तो यानी विमेन जो है मेन कारण बनती थी झगड़ों का। विमेन जो है उनको ये भी दर्शाया गया है कि वो जो उनके वीर हस्बैंड्स होते थे, चाहे लाइफ हो चाहे डेथ हो, वो अपने हस्बैंड को पूरी तरह से फॉलो करती थी, क्योंकि सती प्रथा थी, यानी कि जो हस्बैंड है जब उनकी डेथ हो जाती है तो जो उनकी वाइफ होती थी वो भी उनके साथ उनके फ्यूनरल जो उनकी चिता होती थी उस पर बैठ जाती थी, तो वो अपने हस्बैंड के साथ ही सती हो जाती थी। तो जो भी अपने हस्बैंड की इस वीरता का सम्मान करते हुए उनको फॉलो करती थी, उनको जनरली अपनी जिंदगी से एक तरह से हाथ धोना पड़ता था, या फॉलो करने की जो कीमत होती थी वो उनकी लाइफ होती थी। अब इसके बाद हम बात करेंगे कि कथक जो है उसकी क्या कहानी रही, लेकिन वो हम करेंगे अगले वीडियो में।